DeepikaPadukone का एक इंटरव्यू देख रहा था, जो एक हीरोइन है, जो भारत के पैसे से जीती है, भारत में ही पैसा कमाकर टॉप की हीरोइन बनी है। वो JNU गई थी अपने मूवी का प्रचार करने एक मानों में, और JNU में उन लोगों से मिली जो देश विरोधी नारे लगाते थे, और अपना दुख जाहिर करके चले आई और मीडिया में आ गई। बहुत ही दुख जाहिर कर रही थी deepika padukone. तो मैं deepika padukone के कहना चाहूंगा, एक बार थोड़ा रिवर्स गियर डाल के इतिहास उठाकर देख ले JNU का। ये वही JNU है जहां पर भारत के टुकड़े करने के नारे लगे थे, ये वही JNU है जहां पर वीर सावरकर के खिलाफ नारे लगे थे, ये वही JNU है जहां पर हमारी आर्मी, हमारी भारत की सेना के ऊपर गलत प्रकार का दुष्ट प्रचार करने वाले यही JNU के लोग हैं जिनके साथ तुम जाकर खड़ी थी। हमारे जवानों पर, हमारी पुलिस पर हमला करने वाले यही JNU के लोग हैं जिनके साथ आप जाकर खड़ी थे। कम से कम विचार विमर्श तो करना था। और एक आपकी मूवी आ रही छपक, पंद्रह साल की एक लक्ष्मी अग्रवाल लड़की के ऊपर एक व्यक्ति एसिड फेंक देता है। अरे यार, कम से कम वो व्यक्ति का नाम सही तो मूवी में उपयोग करना था। एसिड डालने वाला मुसलमान सैयद नदीम, उस व्यक्ति का नाम दो हज़ार पांच में दिल्ली तुगलक रोड पर लक्ष्मी अग्रवाल के ऊपर हमला करने वाला मुसलमान था, लेकिन छपक मूवी में हिंदू नाम दिया जा रहा। इतना झूठ, इतना फ्रॉड, हिंदुओं पर इतना जुल्म, हिंदुओं को इस तरह से इतना बदनाम किया जा रहा मूवी बनाकर। मैं डायरेक्टर प्रोड्यूसर को यह कहना चाहूंगा, अगर तुम्हारे में दम है, जो रियलिटी है, जो रियल नाम था, जो लक्ष्मी अग्रवाल जी के ऊपर जिसने ऐसी हमला किया था, कम से कम उसका सही नाम तो बताना था। यानी आप हिंदू नाम लगाकर हिंदुओं को बदनाम करने का तुम्हारा इतना गंदा षड्यंत्र, इतना घटिया षड्यंत्र। मैं भारत के उन सभी मेरे भाई बंधुओं से कहना चाहूंगा, इस मूवी का बहिष्कार करो, दीपिका का बहिष्कार करो, तब इनको पता चलेगा।